हनुमान जी यानि चमतकार का दूसरा नाम पौरानिक काल से बजरंग बली का नाम चमतकारों से जुड़ा है एक ऐसा ही चमतकार आप लाहबाद के संगम तर पर स्थित बड़े हनुमान मंदर में देख सकते हैं जहां भगतों को उनकी मौझूदकी का एहसास होता है पौराने कथाओं में इस मंदर को लेकर कई ऐसी मानिताएं जुड़ी हैं जो काफी हैरान कर देने वाली हैं बता दे की संगम तर पर स्थित ये मंदर काफी पुराना है इसके अलावा इस मंदर में आज भी चमतकार देखने को मिलते हैं जहां लेटे हनुमान जी को गंगा मा स्वन्यस नान कराने आती है इस चमतकार के पीछे भी एक रहस्य छिपा है जो आज हम आपको अपनी इस खबर में बताएंगे रावन का वदकर और लंका पर विज़े प्राप्त के बाद पवन पुत्र हनुमान जब अपार कश्ट से पीडित होकर मरनासा नवस्था में पहुँच गए थे इसके बाद माता जांकी ने इसी जगह पर उन्हें अपना सिंदूर देकर नया जीवन दान दिया था और हमेशा आरोंग्यवच रायू रहने का आशीरवात देते हुए कहा था कि जो भी इस त्रिवेनी तरपर संगम स्नान पर आएगा उसे संगम स्नान का असली खल तभी म प्रयाग राज में आने वाले हर एक श्रद्धालू मंदिर में हनुमान जी को सिंदूर चढ़ाने और उनके दर्शन करने के लिए यहां आते हैं प्रयागराज में स्थित इस भव्य मंदर को देखने के लिए श्रधालों का बड़ी संख्या में ताता लगता और देश-विदेश के लोग भी इस मंदर में दर्शन करने आते हैं